Spake का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। स्पीक की सेकंड फॉर्म होती है Spake, यानी कि archaic past of speak होता है Spake, यानी कि आजकल जो है हम स्पीक की सेकंड फॉर्म जो है वो स्पोक यूज़ करते हैं, एस पी ओ के ई। लेकिन जो पुराने ज़माने में जब English का इस्तेमाल किया जाता था तो स्पीक की सेकंड फॉर्म Spake यूज़ की जाती थी, जिसका आजकल बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है। और Spake का अर्थ होता है बोलना, भाषण करना, बातचीत करना, बात करना या बात कहना। तो Spake का मतलब हुआ कि बोला या कहा, भाषण किया, बातचीत की, बात कही या किसी बारे में कोई चीज़ कही। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि बहुत समय पहले उन्होंने बुद्धिमानी भरी बातें कही थी जिन्हें आज भी याद किया जाता है, तो आप कहेंगे long ago he spake wise words that are still remembered today. Long ago he spake wise words that are still remembered today. या अगर आप ये कहना चाहें कि भविष्यवक्ता ने राष्ट्र के लिए महान भविष्य की बात की, तो आप कहेंगे the prophet spake of great future ahead for the nation. The prophet spake of a great future ahead for the nation.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।